हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग Instagram Story में किसी को मेंशन कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। और दोस्तों यदि आप लोग भी अपने Instagram Story में किसी को मेंशन करना चाहते हैं तो फिर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर वीडियो को लास्ट तक देखेगा। और वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया सो गाइस वीडियो को लाइक करें, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट आपके पास से सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि आप Instagram Story में किसी को भी मेंशन कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले instagram एप्लीकेशन को ओपन करना है और instagram एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ओके, और दोस्तों अब आपको इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है और अच्छे से समझना है, ठीक है ना। यहाँ पर दोस्तों आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा ऊपर कॉर्नर में लेफ्ट साइड में your story का, आप यहाँ पर देख सकते हो your story वाला ऑप्शन है। और इसके साथ दोस्तों एक ऑप्शन है प्लस का, आप देख सकते हो इसमें एक प्लस का ऑप्शन है। तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली इस प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इस पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल की गैलरी ओपन हो जाएगी। इस तरह से आप देख सकते हो मेरे मोबाइल की गैलरी ओपन हो चुकी है, ठीक है। और आपके मोबाइल में जितने भी फ़ोटोज़ वीडियोज़ होंगे सभी यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। जो भी फ़ोटो या वीडियो आपको अपनी स्टोरी में लगाना है आपको उस फोटो या वीडियो को सिलेक्ट करना है और इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हो मैंने एक फ़ोटो सेलेक्ट किया है। और दोस्तों अब आपको मेंशन कैसे करना है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको इसमें ये डबल ए का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आप देख सकते हो। आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करोगे आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा एट the rate mention करके, आप यहाँ पर देख सकते हो। आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर एट the rate करके ये एक ऑप्शन आ जाएगा। आपको इसमें यूज़र नेम एंटर करना है जिसको आपको मेंशन करना है। यूज़र नेम नहीं पता है तो आप नेम भी एंटर कर सकते हैं। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर किसी एक का जो यूज़र नेम है उसको एंटर करता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पर मेरा यूज़र नेम बन के आ चुका है, मैंने यहाँ पर अपना यूज़र नेम एंटर किया, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, आपको डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आप इसे अपने हिसाब से कहीं पर भी एडजस्ट कर सकते हैं एंड आप इसे छोटा बड़ा भी कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है। एंड इस पर क्लिक करोगे तो आप इसे ऐसे भी यहाँ से भी छोटा बड़ा कर सकते हैं, ठीक है।
तो डन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर मैंने इसे सेट किया है, ठीक है। तो इस तरह से आप मेंशन कर सकते हैं। दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ मेंशन करने का क्या है। आपको क्या करना है, आपको इस स्टिकर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो दोस्तों इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा एट the rate mention का, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से भी आप दोस्तों अपने फ्रेंड्स को मेंशन कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी दोस्तों मैं मेंशन करके दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ से भी मैंने मेंशन कर दिया है। ये देखिए यूज़र नेम आ चुका है जिसे मैंने मेंशन किया है। तो इस तरह से आप जो है मेंशन कर सकते हो दो तरीके से। अब दोस्तों अगर आपको अपनी स्टोरी में फ़िल्टर लगाना है तो आपको यहाँ पर फ़िल्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप फ़िल्टर भी चेंज कर सकते हैं अपनी स्टोरी का, ठीक है। ये देखिए दोस्तों इस तरह से फ़िल्टर भी आप लगा सकते हैं। तो मैं, मैंने ये फ़िल्टर सेलेक्ट किया, उसके बाद डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पर दोस्तों अगर आपको अपनी स्टोरी में म्यूज़िक लगाना है तो म्यूज़िक लगा सकते हैं। आपको सिंपली स्टिकर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपको म्यूजिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और यहाँ पर आपको इसमें काफ़ी सारे सॉन्ग्स म्यूजिक मिल जाएंगे। जो भी आपको सॉन्ग अपनी स्टोरी में लगाना है आपको उसे सेलेक्ट करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर मैंने इस वाले सॉन्ग को सेलेक्ट कर लिया, आप देख सकते हो ये सॉन्ग दोस्तों मैंने यहाँ पर सेलेक्ट किया है। और आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको सिंपली डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और ये सॉन्ग आपकी स्टोरी में ऐड हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों अगर आप अपनी स्टोरी में कुछ भी लिखना चाहते हैं आप लिख भी सकते हैं। आपको सिंपली डबल ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जो भी आपको लिखना है जैसे नाइस या ब्यूटीफुल जो भी लिखना है उससे आप ऐसे लिख सकते हैं। डन पे क्लिक करना है और आप अपने हिसाब से इसे कहीं पर भी ऐड कर सकते हैं। एंड स्टिकर वाले ऑप्शन पे फिर से क्लिक करोगे तो आप यहाँ से स्टिकर ऐड कर सकते हैं। आपको नीचे साइड में काफ़ी सारे स्टिकर मिल जाएंगे, तो आप यहाँ से स्टिकर भी ऐड कर सकते हैं। इस तरह से देखिए जैसे मैंने यहाँ पर स्टिकर ऐड किया है, ठीक है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा नीचे कोने में एरो का, आपको इस पर क्लिक कर देना है और आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा शेयर का, आपको शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे फिर आपको डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड आपको यहाँ पर अगर आपका जो instagram है फेसबुक से कनेक्ट है तो आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अगर आपको फेसबुक पर स्टोरी को शेयर नहीं करना आपको नोट now वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और ये स्टोरी आपके instagram पर पोस्ट हो जाएगा। चलिए मैं अपना instagram रिफ्रेश करता हूँ और थोड़ा सा वेट करते हैं और अपना जो your story वाला ऑप्शन है उसको मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पर स्टोरी जो है पोस्टिंग हो रहा है, तो यहाँ पर लोडिंग लेगा जो है वेट करना है, दस पंद्रह सेकंड वेट करना है तभी ये पोस्ट होगा। तो चलिए दोस्तों मैं बैक आता हूँ और फिर से अपना instagram रिफ्रेश करता हूँ और your story वाला ऑप्शन में फिर से यहाँ पर ओपन करता हूँ, ठीक है। तो अभी यहाँ पर लोडिंग ले थोड़ा नेटवर्क प्रॉब्लम है इसलिए तो यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लग सकता है, तो टाइम लग रहा है दोस्तों यहाँ पर और वेट करेंगे, ठीक है। तो बैक आएंगे, रेफरेंस करेंगे, आपको भी इतना वेट करना पड़ेगा जब तक आपका स्टोरी instagram पर नहीं लगेगा, ठीक है। तो मैंने ओप-, इसको ओपन किया और आप देख सकते हो मेरा स्टोरी instagram पर लग चुका है, आप देख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों जिसको मैंने मेंशन किया था उनके यहाँ पर यूज़र नेम भी शो कर रहा है, ठीक है। अब दोस्तों सिंपली बैक आएंगे और दोस्तों मैसेज वाला ऑप्शन ऑन ओपन करेंगे और इसमें देखिए जिसे मैंने मेंशन किया है उसके यहाँ पर यूज़र नेम आ चुका है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने इसे ओपन किया और देखिए दोस्तों यहाँ पर ये ऑप्शन आ चुका है, यानी कि दोस्तों इसको ये स्टोरी मेंशन हो चुका है। तो इस तरह से आप लोग अपने instagram में किसी को भी मेंशन कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, comment करना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.